इस टुटरियल में हम एक छोटी सी एक्टिविटी करेंगे ये समझने के लिए कि 1 लीटर 1000 cm3 के बराबर होता है देखो ये एक्टिविटी मैं आपको इस लिए समझाना चाहता हूँ कि अक्सर क्या होता है कि examination में आपको ये units याद नहीं रहते हैं अब कभी कभी examination में आपको पूछा जाता है कि cm3 को लीटर्स में convert करो या लीटर्स को cm3 में convert करो तो अक्सर आपको confusion हो जाती है तो उसके लिए क्या है कि मैंने क्या गिया है कि एक मैंने क्यूब बनाया जिसको आप भी घर पे बना सकते हो ऐसे ही hard cardboard से मैंने क्यूब बनाया और उसकी सारी sides जो हैं सारे edges जो हैं वो 10 cm के हैं 10 cm, 10 cm, 10 cm, length, breadth और height और एक तरव मैंने 1 liter water ले लिया ठीक है और ये 1 liter water जब मैं इसमें pour करूँगा तो ये पूरा उपर तक भर जाएगा so let's do this activity उसके बाद मैं समझाता हूँ कि इसको further आप कैसे याद रख सकते हो कि ये 1000 cm cube के वराबर होता है अब आब ये देखो ये मैंने खुदी cardboard से एक चोटा सा cube बना लिया आप भी इसको घर पर बना सकते हो और इसकी dimensions जो है वो इस तरफ देखोगे तो 10 cm इधर देखोगे तो 10 cm और इसकी depth देखोगे तो वो भी approximately 10 cm मैंने बना रखी है अब ये मेरे पास 1 liter पानी है अब 1 liter पानी को मैं इसमें डालता हूँ ये मैंने पानी को इसमें पोर करना शुरू कर दिया और ये मैं सारा पानी इसमें डाल देता हूँ और आप देखोगे कि ये बिलकुल उपर तक भर गया है ये बहुत अच्छे से नहीं बना हुआ थोड़ा सा पानी लीक भी हो जाएगा आप समझ सकते हो इसको ये मैंने जब इसको डाला तो ये आप देख सकते हो कि ये बिलकुल उपर तक जितना मैंने बनाया था 10 by 10 by 10 उतना बर गया थोड़ा सा लीक हो रहा है इस ओके लेकिन ये आपको समझाने के लिए मैंने बनाया के 1 liter 1000 cm3 का मतलब क्या होता है अब इसको फर्दर आप ऐसे समझो के अमालो एक्जामिनेशन में आपको फिर भी याद नहीं आ रहा के 1 liter जो है 1000 cm3 होता है देखो अब 1 liter पानी जब डालोगे तो कम से कम इतना चोड़ा डिबा तो आप लो गई अब आपको cube बनाना है cm3 यहां तो वो 1 into 1 into 1 हो जाएगा 1 cm, 1 cm, 1 cm तो यह तो 1 cm3 हो गया यानि कि यह बिल्कुल छोटा सा डबा बन जाएगा इस size का ठीक है तो यह तो हो नहीं सकता और अगर आप 100 into 100 into 100 करो तो वो तो बहुत बड़ा डिबा बन जाएगा तो उसमें 1 लिटर से बहुत जादा पानी आएगा तो इसका मतलब आप visualize करके visualize करके भी इसको याद रख सकते हो कि 10 cm 10 cm मतलब इतना तो इतनी length हो ठीक है आपके box की इतनी ही इसकी breadth हो और इतनी ही इसकी depth हो तो इस size का डिबा जो होगा वो मेरा बनेगा 10 by 10 by 10 इतने centimeter cube यानि कि 1000 cm cube याँ इसको हम 1000 cc भी बोलते हैं cc मतलब cubic centimeter अब एक बात और कि ये सरफ और सरफ मैं आपको समझाने के point of view से cube ले रहा हूं कि 10 x 10 x 10 लो तांकि आपको याद रहे otherwise 1000 cm cube के लिए अगर मेरे पास एक cuboid हो जिसकी dimensions हो 5 cm 10 cm and 20 cm तो उसकी भी volume 1000 cc ही होगी पर उससे ये concept समझ में नहीं आएगा तो इसलिए मैं इसको एक cube की form में ही explain कर रहा हूं ताके आपको इसको remember करने में इसको याद रखने में असानी हो so I hope अब examination में अगर just in case आपको ना भी given हो कि 1000 cm cube 1 liter के बराबर होता है या आपको ना भी given हो तब भी आप इस experiment को दिमाग में रखे और visualize करके हमारे पास जो भी figure है वो इस तरह की है यह तो आप फिर भी याद रख सकते हो कि यहां तो 100 cm है यह 1000 cm है यह 10,000 cm है तो यहां तो 1 into 1 into 1 है यह 10 into 10 into 10 है यह 100 into 100 into 100 है तो आप visualize कर सकते हो कि 1 into 1 into 1 तो बहुत छोटा होगा उसमें 1 liter पानी नहीं आ सकता 100 into 100 into 100 बहुत बढ़ा होगा उसमें तो बहुत ज़्यादा पानी आएगा तो वो भी नहीं हो सकता तो यानि कि आपकी जो option बज़ती है वो है 10 into 10 into 10 और ये जो हमने अभी अभी experiment किया आप एक बार अगर घर पे खुद कर लोगे तो फिर ये आपको कभी भी life में भूल नहीं सकता So that's it from this tutorial Keep watching Mathemafia